मेरे फ्यारे बच्चों, आज मैं आपको Word Formation का तीसरा क्लास बताने जाना हूँ, इसमें आप लोग को फिर से मैं एक बाद बता हूँ, कि वर्ड जेसे देखना है, कि ओरिजिनल वर्ड, ओरिजिनल वर्ड्स और इसी से जो हम बनाते हैं, उस वर्ड को डिराइवेटी वर्ड क्या पनेंगे, डिराइवेटीक वर्ड से होनेंगे, अब जैसे देखे माल दीजिये, कि डिराइवेटीक वर्ड्स क्या वात थे हैं, इसमें हम डिराइवेटी वर्ड्स में रहील्फ लेंगे इसका prefix, infix और suffix, लेकिन एक सी जाण रहना है कि इसमें ओरिजिनल वर्ड मि यह Kart यह सब नैसी कि इंट क कालिगां लेकिल आहें विर्षाद हें हना हिटू कर दोगों को समझे के लिए जए वर्ण इसको बर्ण किसको बette और चिस वर्ड फर्मेशन में जाएंगे, एक सबसे पहले ओरिजिनल वर्ड देखेंगे, फिर रूट वर्ड में जाएंगे, तो रूट जो है, वहां से वर्ड कई वर्ड बना सकते हैं, रूट से, लेकिन प्रेफिक्स अफिक्स से सिर्फ हम एक वर्ड बना सकते हैं, और रूट वर् बना सकते हैं जैसे इंट्रोइस्पैक्ट इंट्रोइस्पैक्ट रेट्रोइस्पैक्ट रेट्रोइस्पैक्ट रेतो इस्पप्सपट, जन्होक कने मंता है ,ते हैं है cent ऑन blank है . है ? रेतो जिफिना जिफिना साँ यही, ठस्पां जिफिना है सरिक इसे में है . नोक सबाद है , यही नोक मैं की लints अ कम नूम्न जे बुट, पछिना पन रक पसे है . आप जिसके संब में उटाना है रूट में ये ध्यामत मना है कि रूट में वो एनिवर या कहीं भी जा सकता है लेकिन प्रेफिक्स अफिक्स जो दिगाई इडिवर्ट्स बनेगा इसका प्लेस हमेशा फिक्स रहेगा इस सर्फिक्स इधा रहेगा प्रेफिक्स आगे में रहेगा और इन फिक्स जो है वो बीच में रहेगा लेकिन रूट आप देखिए कभी आगे आएगा कभी पीछे आ सकता है कभी बीच में भी आ सकता है तो रूट कहीं भी जा सकता है स्टेक्ट जो है यह रूट है यह हर्मेशन वर्मेशन होता है रूट से वर्ड का हर्मेशन होता है और वहीं पर देखना है यह इस से होता है इसको यह कर सकते हैं तो रूट प्रेफिक्स सद्फिक्स इंफिक्स देखने में एक जैसा लगेगा कभी कभी लेकिन आप लोग को इसको बेटर धन से सीखना यह है जैसे हमें एक जापत देते हैं कि एब और अब जैसे यह दोनों रूट है जैसे एब का मीनिम होता है सेंस टू गो अभी दूर ज अब जैसे अगर किसी से एबौन घेना करना या उनी दूर जाना आप जैसे इसी वर्ट से बनता है एड है उसी तरह से बनता है एडिक्सट अब जोठ करेंगे तो चसराब करें जोठेंग अगर भोलते हैं तो उसका मतलब सराब से उसका उपर हेंगे अब वही पर एडिक्षेंगे तो वाइन अगल होते है, इसका मतलब सराब का हमको लट रड़ रहा है, इसका मतलब हमेशा सराब के नियर नजदिक जाए है, इस तरह से लेखते हैं कि रूप जो है, एक वर्ड में मिनिक, सेंस, मिनिक बुलिये या सेंस डाब देता रहा है, और वो सार जो है, वर्ड, more than वर्ड वर्ड उससे बना सकते हैं और सब में उसका कुछ न कुछ सेंस रूट का रहेगा इस तरह से वर्ड हम एक से जागा आ सकते हैं बना सकते हैं एबेंड़न ठीक अपुणिगेट ठीक एमजूर देखिए सारा वर्ड जो है आपका इसमें रूट से भी बना है सर्थमें देखिए एब आरा है यह सारा वूट और यहाँ पर देखिए एडिश्य इस तरह से सर्थमें देखिए एडि आ रहा है यह रूट है अब हम अब हम देखेंगे कि रूट जो है देखने में थोड़ा सा कभी-कभी लगता है जैसे वो प्रेफिक्स भी है या सब्फिक्स है इसमें आप लोग को कभी-कभी कन्फूजन होगा लेकिन इतना सा कन्फूजन नहीं होना चाहिए यह हमेशा याद रखेगा कि प्रेफि इतना साथ फिक्स हटा देने के वाद में बच जाएगा और हटा देखें जैसे पोधास होग जाता है उसी तरह से वह वर्ड खत हो जाएगा चाया कोई भी वर्ड से आप बचत हो जाएगा आप यहीं पर देखें कि रजा कि एक वर्ट हम लिखाते हैं आप नौर्मान हम ल इस के इतली अच्झा है कि रूत से फॉर्मेशन होता है न्यू नहीं उन से पोंस मोथाAudert गारी केरे उसलिए कर तता है नहीं housing तो मेशें ओए प्राइव एक नि WingMan में मतरे हो और प्रीक्ड से सिर्फब रह मुझा होता ओना नहीं है इसे हम two terms on एक तरह ससो बदर लेते हैं जैसे भर्भ है तो नाउन मने पिछली क्लास में बता चुके हैं इसमें हम वर्ड को भर्ब से जिसे नाउन कर लेते हैं जिप्टिब से भर्फ कर लेते हैं इसमें इसमें पहब लेते हैं प्रेफिक्स अफिक्स याँ आप कह सकते हैं कि डिड़ाइटिव वाइटिव बनते हैं और इसके हेल इसको टूप फॉरमेशन भी कह सकते हैं इस तरह से आप देख सेने हैं कि word जो है formation के अंगर है और जाने दिराइबेटी बड्स जाने और रूट बड्स जाने यह चीज ध्यान पर है कि original word जो है वो लेटरा लेटरा लेटर से जूठ के जो word बने उसी को क्या बने है अरिजिनल word या या कभी-कभी लेटर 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 जोट के जो बन्ना है वहां बन्हम पहले एक बरावन अगर बनने लगे उसे जोगता अचे शुचित के क्या बन दलता है तो इस तरह के वर्ड को हम क्या काते है और इस ना वादे आप का सकते हैं कि अरग बने लेटर का जरूप्रिट और अगर बरा बनेगा तो वह अपना आप सी ने वर्ड का सकते हैं कि एक इस्टे पागे बाग जाता है ओरिजिनल वाड, डिडाइवेटी पड और रूट वाड, फरा सर पिलेन होआ, यह ती accesor कहांदार है अब जैसे औररिजिनल वर्ड के कि हमको लेटर चाहिए, सिलेबल चाहिए, डिडाइवेटी पड्स के लिए हमको प्रेफिक्स, इंफिक्स, सफिक्स चाहिए और root word के लिए हमको root चाहिए, हमें इसा याद रहे हैं इसके लिए आपको कह चाहिए root तो जैसे 1500 के लगभग prefix, suffix, infix है, उसी तरह से ऐसे 1200 सब के लगभग root है लेकिन 100 root ऐसा है जिसे बहुत सारा word बनता है तो root, suffix, prefix, infix यह सब चीह आपको जबने है अब हमको यह आज और बदर्ण हर लगभगो, कि वर्ड कितने तरह बहुते हैं इस्टक्चर के लगभगु, इस्टक्चर के लगभग बनता है, इस्टक्चर के लगभग बनता है सारा word जो है, वहर कैसे कैसे सोचेंगे क्या चीखन सोच उसको क्लासिफाइब करेंगे सबसे पहले की भ्याव देजिए कि वर्ड कितने तरह क्यों हो सकते हैं जैसे देखिए एक जो सिंपल हम लोग वर्ड होते हैं फिर यहीं वर्ड होता है कंपाउंड वर्ड फिर यहीं वर्ड हो जाता है कंप्लेक्स वर्ड अब है तीनों वर्ड ही लेकिन जला हम इसको सीखने लगेंगे ऑब हमको बहुत कि अवेटिश वर्ड को दो करनाख दो होगा कि अखिर शुस मेेत लिए कि कंप्लेक्स वर्ड जो एक हम बहुत जरूर व जाता है जैसे रेक अगट वर्ड है हमकिन आगए पकम धूर quêंटेक्ट पिस्ट़ पिस्ट़ अगर मोलते हैं हैं ने पिश्टल यहां पर एक वर्ड का कौंगा रहे लगता है यह पूरी अब जैसे देखिए उसी तरह से पैन बोलें अब वही पर जैसे जब पैन मिस्टिक या पैन स्टेंट बोलते हैं यह पर बाउंड बन जाता है तो देखिए एक वर्ड हम जोगते हैं कि यह वर्ड रहे लेकिन इसको आतेशने तब्लेक नहीं करने हैं जेसे तीन ऴर्ड Suppose को रहा है अब यह पर गौर करेंगे हैं इत lleg carpet आप और पूले थेसर लेटर के विल हुखाने में ति उस चीज़्शा की नहीं पर्णा तहां यह पर तुछ साब नहीं तरह स्सा होगा आगे में एक वर्ड है कि वर्ड वर्ड जुचके एक वर्ड है लेकिन यह मिला कि सैंटम इफ एے अब लिखते है यह ही एक वर्ड है आप सुची एक तीन वर्ड नहीं है एक वर्ड है और ऐसे ही वर्ड को क्या मोलता है complex वर्ड और दो वर्ड का जो प्यार आता है उसको करते है compound वर्ड और जो एक वर्ड है single word उसको क्या मोलता है single word यह according to structure structure की अनुसार वर्ड तीन तरफ यह संटेंस लिए लोग वर्ड है कि संटेंस लिए simple compound complex उसी तरस आप लोग तरस है इजी करने के लिए बोच सकते हैं आप लोग वर्ड भी तीन तरफ इस्टक्चर के उसारा होते हैं simple compound complex ठीक तर थोरा सा इसको आगे सा प्रैक्टिस सिचने ही आपको ज्यादा मिलेगा ने अच्छा जैसे एक ठोबयों एक जब पलते हैं जैसे दू एक वर्ड लेकिन वहीं पर डाय भी एक वर्ड एक वर्ड करना है यहां do or die एक वर्ड का प्रमका पता है जैसे a use and throw policy a use and throw policy कैसा policy अब थोड़ा से समझें दिकत होगा लेकिन हम बता रहे हैं इसको समय कोशिश किजिए यहां पर यूज थो जा है लिखो फैपो अब जैसे लिखो फैपो बोलते हैं एक वर्ड है करो या मरो बना इस्तिती है मेरा इसको हम आई से बोलता है नहीं एक सिंगन वर्ड के तरह वर्ड है उसी तरह से दू और डा एक वर्ड है यह वर्ड जो है कंपाउंड कोंप्लेक्स वर्ड के तहता रहता है तो जैसे वर्ड बनावी के लिए हम पुछेंगे कि लेटर सफिर प्रेफिक्स कजर नहीं होता है लेकिन यहां पर हम ही फिर बतला रहे है कि वर्ड वर्ड बतला नील के ली वर्ड बनता है और ऐसे वर्ड फॉर्म कंपाउंड यां कंप्लेक्स वर्ड करते हैं फिर आप सुने हो कि आइग्यों मेंटिक वर्ड मेंटिक वर्ड इखता है और एक न्यूब बढ़ जाता है वार्ड से जूठ के एक new words बन जाता है और यह अपने original meaning को छोड़ देता है जैसे put मतलब रखना हो गयता है लेकिन अगर put off लिखते हैं इसका मतलब हो जाता है बुझाना, तदेकि यह अपना meaning छोड़ दिया किना उसी तरह से look मतलब होता है देखना यह को look down upon अगर लिख देते हैं word तो यह एक तरह से होता है किसी को नीचा दिखाना या अनाजाज करना एक तरह से यह नया मतलब होता है क्योंकि इसको भार बार देना कि इसी इसको फ्रेजल भार बिखते है लेकिन जो आपना meaning छोड़ के दूसरा meaning दे उसी को ideomatic words करते हैं इस तरह से आप देखिए word क्या सबढ़ रहा है इस चाचर के नुसार अगर word बोलते हैं तीन तरह का हो जाता है simple complex फिर word का different different types बोलते हैं उसमें आ जाता है आपका ideomatic word, root word, derivative words यह सब आ जाता है फिर जैसे word को parts of speech के इंसार बांटेंगे तो parts of speech में आपका noun, भार, adjective and verb यह two words होता है जिसको हम लों क्या बोलते हैं फिर उस total word को अगर बांटते हैं एक चार word का group हो जाता है जिसको structural word काते हैं और एक चार word का group हो जाता है जिसको grounding internal word काते हैं तो word formation में यह सब चीव थाना से तब गौद काता है कि word पहचा लोगा यह बहुत important है word बना लोगा यह बहुत important है अच्छा लोगों के से पहते हैं तो word अपलब सीधा meaning माने बहुत है word अपलब मिनिंग लिखुन नहीं अब आपको यह बहुत आपको और चीज़ सीखना है सबसे पहला word formation यह आप ओर नाइटिंग के लिए जर्वी है जब आप लिखनों चाहते है word formation फिर दूसरा चीज़ होता है word transformation इससे भी आपका एक तरह से राइटिंग स्किल के लिए जर्वी है राइटिंग स्किल के लिए यह बहुत जर्वी है हम word को बदल सकते हैं हम word बना सकते हैं अब word बदल सकते हैं अब अध्यक्टिब एक भर्व कर सकते हैं तीसरा चीज़ आता है identification of words word को पहचनेंगे गई से identification of words यह भी बहुत ही content है लेकिन यह आपको ख़ब जर्वी मत है जब आप पढ़ना चाहतें कोई चीज को क्योंकि हम किसी word का meaning बोलेंगे तुससे पहले हम उस word को identify कर रहा होगा ताकि हम उसका meaning सही बोल सके एक होता काई से कुछ बोल नहीं लेकि वो sentence के साथ math या suitable नहीं लगा इसके लिए सबसे पहले आपको word identify कर रहा होगा अब बोलेंगे identify कैसे करते हैं अभी बताएंगे लेकि अभी पढ़ें एक दोईशने को देखें फिर आता है uses of words अब है कि हम उस word को कैसे use कर रहे या कोई भी उस word को किस तरह से use कर रहा है होता है क्या कि कभी-कभी हम लोग जैसे पहले word था और इसे related अभी देखिएगा sanitizer एक word आ गया है उसी तरह से quarantine एक word आ गया है isolation word पहले से था लेकिन अभी ज़्यादा सुन रहे है pandemic word पहले था अभी ज़्यादा सुन रहे है और कुछ नया word कभी-कभी बन जाता है और कभी-कभी creation हो जाता है जाता है तो यह word होता है कि कभी-कभी हम कईसे उस word को यूज कर रहे है अब मौन लीजे कोई इसका हम कलार नहीं जाने है हम लिग देते हैं apple color दीजिए apple color 60 दीजिए अब हम उस color को एक्च्वल हम नहीं बोल पाते है हम उस जगर पर apple को ही mind में रखके उसका color बताने लगते है apple जैसा color दीजिए यह जो हम apple color search जो बोले यह word को हम कैसी यूज कर रहे है क्या हम apple दिखना चाहरे है ना apple तनाम है लेकिन हम यहां पर इस word को कैसी यूज कर लिया adjective क्योंकि color बोलेंगे तो वर्ड adjective होगा लेकिन color हम उसका एक्च्ट color नहीं बोल पात। the apple ही उस word को coffee color बोल देते है coffee color जो बोल दिये अब coffee उसका एक्च्ट color नहीं बोल पाते कफी को ही मुच्वरा पर हम वर्ड के तरह उसकाना उन पाइसे यूज कर । पाचमा तम हम जाते हैं लेकिन अब लोग पच्छा से पहले हैं कि शबसे फहले वंट बतल अब मीनि लेकिन नहीं अगर हम इतने मीनिंग को ही अगर याद रखे हो वर्ड याद रख लें तब इतना कमने को जरूए लेकिन यह पॉसिबल नहीं है आप वर्ड याद के लिए रख भूलिएगा वर्ड को समझना है और हम तो कहेंगे कि ग्रामर से ज्यादा फोकस वर्ड पे ही होना चाहिए वर्ड पर जिसका कमन होंगे आर्ग एग्रीप हो गया उसके लिए ग्रामन असान है वह कम है जोटा चैप्टर है बहुत चोटा ग्रामन होता है और अनम्ट होता है इसलिए सबसे जादा होकसर अगर कमन है तब लाश्ट में है मीनिंग व्वाड अब जैसे लिए पांच यह लग कर रहा है कि word formation ऐसे हो, word transformation ऐसे हो, word identification ऐसे हो और business परिस्थिति जैसे special circumstance में बतलाएं कि कुछ word को अजीब अजीब तरह से यूज करते हैं जो अभी हमें यह मन लिखा रहे हैं और तब last में हम आएंगे, meaning of words अब देखिए एक जरा सा हम समही word को formation, transformation, identification, usage तब meaning पर पहुंचते हैं जैसे बच्चा वा sentence लिख रहे हैं, a child is running लिखते हैं, a child is running सब जानते हैं आपको की running मतलब क्या है, don, लेकिन आप यहीं पर देखिए, I am running my business I am running my business, अब आप जो याद किये हुए meaning है, क्या यहाँ आपका यह sit करेगा, नहीं sit करेगा running मतलब दौर में होता है, my door रहा हू, my business, meaning better, नहीं इसका मतलब होता है, क्या हम तुरा जो meaning पर चल जाते हैं, वहार action में सही नहीं होता है, और इसलिए हम paper में जिन सब पकते हैं, तो हम बहुत चीछी लगता है, इसलिए आप हमेशा को डब करके रहते हैं, इसके लिए आपको यह process सिर जाता होता है, अब जैसे लिए हम पर यह word का meaning जो है, my business जैसे यह word, word इसका यह object है, object के अनुसार भी इसका effect इस word के meaning पर पढ़ता है, क्योंकि इसको use कर रहे हैं, इसके साथ use कर रहे हैं, इसके साथ use कर रहे हैं, तो उसका purpose पर change हो जाएगा, और word meaning पर उसका effect पर जाएगा, इस तरह से word meaning से पहुँचने के लिए, यह process साथ नहीं होगा, और यहीं सीखना चाहिए, focus इसी बार दोना चाहिए अपनों का, अब जैसे देखिए गिरा सा, word foundation, यहीं अंदर यह समझ जाएगा, तो word का use, देखिए फरा साथ कर रहे हैं, जो confuse करते हैं, देखिए फरा सा, अब जैसे word word है, ठीक, अब लगेगा यह भर जैसे मौनली जी हम बोते हैं, I work, I work, honestly, आप सिंपल समझे हैं, आप फुनिष्ट होगे जी, यह sentence होगे, तो आप जैसे देखिए गिरा सा, कि जब आप इसी का sentence लिखा अपर देखिएगा, और तब उहाँ पर आपको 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 पहंसर और दिखने के लिए ही आपको आपको सुरू का आप इसुप्राइशा से सुनु हो जाता है, इस्टर्चर और 1500 से 200 के लग इसुप्राइश जो देभे देभे बताएंगे, अब दुरंत हमसाल नहीं बता सकते हैं, लेकिन इस्टर्चर यहन से इस्टर्चर का और लेंकुज सीखने के लिए ऐसे जरूरित होगा ते लेंकुछ जरूरित तास शाया है उसी तरह प्रत में जब सजाऊंगे, तो किस तरह से सजाऊंगे, क्या नहीं करेंगे तो गलती होगा इसीको सुधफळ सुद्द हरने के लिए हमे लोग क्या पाते हैं वर्ड goose फिरसे बाई को सी albums, बाद को सब्सक्राइब किस इस्टख्चर को किस इस इस इस्टखचर पर किस तरह सजाएंगे यही यही रूल लेपलेशन हो को कौन बतलाता है? ग्रामा और यही ग्रामा अगर हम फ़लो करके इस्टर्चर को नहीं सजाएंगे तो यही एरण होता है इसके भी हम लखें कि पहले ब्वाडाना चाहिए तब इस्टर्चर आना चाहिए तब क्या होचे ग्रामा अच्छोथा तब हम खुद पहुँ जाएंगे कि इस पे लिए प्रोसेस होता है इस्टर्चर पहुँ जाज देए अब बोलेगा कि इस्टर्चर क्या होता है अब जैसे देखे जब आप संटेंस मैंना इस्टर्ट कि जेगा तो वहां पर आपको स्टर्चर ही फॉल्मेटार और संटेंस फॉर्मेशन मतलब स्टर्चर और वहां पर वर्ड को स्टर्चर के अनुसार ही सजाएं जैसे डिटर्माइनर के बाद मालीचिया नाउन और यह एक्वर्ड अम्युक्ति नाउन इतेवांध में एक वर्ड pomo रख सकते हैं बहुत कैसे और जेखें से अगर जान पर डेंपर ऐस्टर्चर की वह रख सकत्वर्ड के उसको प्यां का सूपकर सरा आपको आप देखए इस व Gir मोसप्तšया और नान आथा कि इस्ट्रक्चर क्यों जरुए हुता है तो पहचंदी के लिए से एक छुसा तर यह आया कि वर्ड फर्मेशन के बाद हम वर्ड आइडेन्टिफिकेशन प्रेसिक रहे है तो वर्ड आइडेन्टिफिकेशन के लिए हमको दो चीछ जाना हो ब्लेश और अंसा और ब्लेश जानने के लिए हमकिस पर जाएंगे इस्ट्रक्चर के लिए